हेलो दोस्तों, आपके लिए एक बहुत ही शानदार कंसेप्ट time and work आप लोगों ने पढ़ा है। उसके अंदर अल्टरनेट डेज, वैकल्पिक दिनों के ऊपर आपने क्वेश्चंस भी देखे हैं। आज मैं आपके लिए ये छोटी सी वीडियो लेकर आया हूं जिसमें टॉप पांच क्वेश्चन, ठीक है, टॉप फाइव क्वेश्चन जो अभी तक एसएससी ने अपने सीजीएल, एमटीएस अलग अलग एग्जाम्स में पूछे हैं और बेस्ट क्वेश्चन है टॉप फाइव क्वेश्चंस। जरा इनको देखे बिना पेपर देने मत जाना, आपके एग्जाम में दोबारा दिख सकते हैं। चलिए चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। जैसे जैसे क्वेश्चन बढ़ता जाएगा वैसे वैसे लेवल बढ़ता जाएगा। जरा देखिए, पहला क्वेश्चन पूछा गया सीजीएल प्री 2023। दोस्त सीजीएल प्री 2023 में सुबह 9 बजे की शिफ्ट में क्या है क्वेश्चन को जरा समझे। ए किसी काम को 25 दिन में कर सकता है, वहीं बी उसी काम को 30 दिन में कर सकता है। दोस्त पहली लाइन बहुत आसान है, तो इतनी बात को हम समझे तो हम लिखेंगे ए और बी। ए कर सकता है किसी काम को 25 दिन में, वहीं दोस्त बी कर सकता है उसी काम को 30 दिन में। दोनों का जैसे ही एलसीएम लूंगा तो एलसीएम आ जाएगा मेरे पास डेढ़ सौ, डेढ़ सौ मेरे पास हो जाएगा कुल कार्य टोटल वर्क। तो डेढ़ सौ बटे पच्चीस करूंगा तो मेरे पास छह एफिशिएंसी इसकी आ गई और डेढ़ सौ बटे तीस करूंगा तो पांच एफिशिएंसी इसकी आ गई। दोस्त बात समझ में आ गई? ये तो बहुत बेसिक चीज है। एफिशिएंसी मतलब ये रोज छह काम करता है, 25 दिन तक रोज छह काम करेगा तो डेढ़ सौ काम अकेले खत्म कर देगा। ये रोज पांच काम करता है, 30 दिन तक करेगा तो डेढ़ सौ। अब बात यहां से शुरू होती है कि they work on alternate basis, वो वैकल्पिक दिनों पर काम करते हैं। वैकल्पिक दिनों का मतलब क्या है? एक दिन दोस्त एक ने काम करा, दूसरे दिन दूसरे ने, तीसरे दिन फिर पहले ने, फिर चौथे दिन दूसरे ने, ऐसे एक दिन छोड़ के एक दिन काम करते हैं। स्टार्टिंग विद ए, शुरुआत किसने करी है? ए ने। तो दोस्त इसका मतलब क्या है? ए फिर बी फिर ए फिर बी, ऐसे काम चला। Both A and B follow this pattern for five days. तो ए और बी ने पांच दिनों तक इस पैटर्न को फॉलो करा। तो अब इस बात को समझिए, शुरुआत ए ने करी तो दोस्त पहले दिन ए ने काम करा, दूसरे दिन बी ने काम करा, तीसरे दिन फिर ए ने काम करा, चौथे दिन बी ने काम करा, पांचवें दिन ए ने काम करा। पांच दिन तक इन दोनों ने ये पैटर्न को फॉलो करा। तो दोस्त ए ने पहले दिन कितना काम किया होगा? छह। बी ने दूसरे दिन कितना काम किया होगा? पांच, उसकी कार्य क्षमता। फिर ए ने छह, फिर ए ने करा होगा मेरे दोस्त छह, फिर बी ने पांच, फिर ए ने छह। तो बताइए ये टोटल कितना काम हो गया पांच दिनों में? पांच दिनों तक उन लोगों ने ये पैटर्न फॉलो करा। तो दोस्त छह तिया अट्ठारह और दस टोटल हो गया, टोटल वर्क डन।
in five days, पांच दिनों में कितना काम हो गया? अट्ठाईस काम हो गया। तो बच कितना गया मेरे दोस्त? डेढ़ सौ माइनस अट्ठाईस, इसको माइनस करूंगा तो ये आ जाएगा एक सौ बाईस आ जाएगा मेरे पास, एक सौ बाईस काम बच गया। आगे बोलता है ए काम को छोड़कर चला गया, तो बताइए बी को बचा हुआ काम खत्म करने में कितने दिन लगेंगे? बहुत ही आसान है, आप कर सकते हैं। बी के दिन निकालने हैं मेरे दोस्तों, दिन कैसे आते हैं? बी को बचा हुआ कितना काम करना है? एक सौ बाईस काम। बी की कार्य क्षमता क्या है? पांच की। तो दोस्त इसको भाग करूंगा तो चौबीस पे जाएगा, बचेगा दो, चौबीस सही दो बटे पांच दिन लगेंगे बी को बचा हुआ काम खत्म करने में, जो कि ऑप्शन नंबर ए में बैठा है। बहुत ही आसान क्वेश्चन सीजीएल प्री में पूछा गया, लेकिन टॉप क्वेश्चन है, अल्टरनेट के साथ छोड़ के जाने वाला कंसेप्ट मर्ज कर दिया गया। क्लियर हो रही है बात भाई? चलिए जैसे जैसे क्वेश्चन आज बढ़ते जाएंगे, जैसे जैसे आज पहला क्वेश्चन करा, पहला थोड़ा सा आसान था लेकिन अच्छा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सीजीएल प्री दो हज़ार तेईस, सीजीएल प्री वो आया था मेरा चौदह तारीख को नौ बजे, ये आया चौदह जुलाई को दो हज़ार तेईस पांच सवा पांच बजे की शिफ्ट में। जरा क्वेश्चन समझना, कह रहा है to do a certain work, कोई काम करने के लिए, कोई निश्चित कार्य करने के लिए अजय और भरत अल्टरनेट डेज पर काम करते हैं, वैकल्पिक दिनों पर काम करते हैं। सही है दोस्त। वही बोलता है विद भरत स्टार्टिंग, भरत ने काम को चालू करा है ऑन द फर्स्ट डे. आगे बात समझो, अजय इसी काम को अकेले करता तो बत्तीस दिन में कर देता। एक डाटा दिया है आज अजय का, अजय इसी काम को करता तो बत्तीस दिन में कर देता। दोस्त टोटल वर्क मान लेते हैं बत्तीस ही है, तो अजय की कार्य क्षमता एक आ गई। चलिए आगे बात समझते हैं। <clears throat> If the work gets completed in exactly eight days, जो काम है पूरा का पूरा आठ दिनों में खत्म हुआ। जरा बात को समझना, बहुत शानदार क्वेश्चन है। शुरुआत किसने करी है? शुरुआत हमें बोला गया है भरत ने स्टार्ट करी है। तो दोस्त बात को समझो, पहला दिन भरत ने काम करा, दूसरे दिन फिर अजय ने काम करा, तीसरे दिन भरत ने, चौथे दिन अजय ने, ऐसे पैटर्न चल रहा। फिर पांचवें दिन फिर भरत ने, फिर अजय ने, फिर भरत ने, फिर अजय ने। टोटल आठ दिन हो गए मेरे, चार ऊपर और चार नीचे। दोस्त बात को समझना, काम करा है।
यहां पर अजय एक दिन में एक काम करता है, तो अजय ने दूसरे दिन, चौथे दिन, छठे दिन और आठवें दिन एक एक काम करा होगा। इतनी बात समझ में आ गई। जरा हम ये देख लेते हैं, अजय ने चार दिन में चार काम कर लिया, तो भरत के लिए काम कितना बचा, भरत ने कितना काम करा है, इसको हम बड़े आसानी से निकाल सकते हैं। जरा बात को समझिए। तो भरत का, भरत का वर्क फोर डेज, चार दिनों का कितना होगा दोस्त? कुल कार्य है मेरे पास बत्तीस, बात को समझना, माइनस अजय ने एक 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 और एक, एक प्लस एक प्लस एक प्लस एक, चार काम कर दिया, तो काम बचा अट्ठाईस। मतलब भरत ने अट्ठाईस काम करा है चार दिनों में, तो भरत की एफिशिएंसी, भरत की अगर मैं कार्य क्षमता निकालूं एक दिन का काम, तो अट्ठाईस काम किया है चार दिनों में, ये चार दिन का काम था, तो उसकी एफिशिएंसी आ गई सात। तो दोस्त ये जो खाली स्थान है ये कितने से भर गए? सात, सात, सात और सात से। देखो चेक भी कर सकते हो, सात और एक आठ, आठ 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 आठ, चार बार बत्तीस काम हो गया। अब क्वेश्चन ने पूछा है बताइए भरत अकेला इसी काम का सात गुना काम करे तो उसे कितने दिन लगेंगे? दोस्त आज काम किससे कराना है? भरत से कराना है। कितना काम कराना है? कुल कार्य का सात गुना, तो भरत को कितने दिन लगेंगे ये बात समझनी है। भरत को करना है बत्तीस का सात गुना काम, नीचे बत, नीचे क्या आएगा? भरत की एफिशिएंसी जो है हमारे पास सात, सात से सात गया, आंसर आ गया बत्तीस दिन। तो भरत को लगेंगे बत्तीस दिन अगर वो इसी काम का दोस्त क्या करेगा, इसी काम का सात गुना काम करेगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन एसएससी सीजीएल 2023। दोस्त एक बात समझो, ये दूसरा क्वेश्चन यहां पर एग्जैक्टली आठ दिन दे दिए गए थे, वहीं इससे अगले क्वेश्चन पे जब आएंगे जो सीजीएल 2019 का क्वेश्चन था, देखो मैं बार-बार यही चीज आप लोगों को बताता हूं कि previous year questions same concept बार-बार रिपीट होता है, इसलिए हम जो भी क्वेश्चंस आप लोगों को कराते हैं सभी प्रीवियस ईयर से नजर में रखकर कराते हैं। दोस्त जरा देखो 2019 में पहली बार ये क्वेश्चन आया इस कंसेप्ट के ऊपर, फिर 2023 में आया, ये थोड़ा आसान कर दिया क्योंकि यहां पर एग्जैक्टली आठ दिन दे दिए। जरा वापस आते हैं इधर समझिए, कह रहा है सेम लैंग्वेज स्टार्टिंग भी same, to do a certain work, कोई निश्चित कार्य करने के लिए ए और बी अल्टरनेट डेज पर काम करते हैं। दोस्त मैंने पहले ही बताया क्वेश्चन सेम टाइप के आते हैं शक्ल बदलकर। वहां पर कौन था? अजय और भरत थे, यहां ए और बी हैं। जहां पर शुरुआत बी ने करी, बिगिनिंग किसने करी? बी ने करी ऑन द फर्स्ट डे।
बी ने काम करा, अगले दिन ए ने, फिर बी ने, फिर ए ने, फिर बी ने। आगे समझो, A can finish the work alone in 48 days. जैसे वहां दे रखा था ऐसे ही यहां दे रखा है। ए अकेले किसी काम को करता है तो 48 दिन लेता है। तो दोस्त टोटल वर्क अगर मेरा 48 हो गया तो ए की एफिशिएंसी, ए की एफिशिएंसी क्या मेरे पास एक आ गई? आगे समझिए, अगर पूरा का पूरा काम 11 सही एक बटे तीन दिन में हुआ है, देखो मैं कह रहा था ना पिछले वाला आसान था, इससे आसान था, उसमें प्रॉपर एक नंबर बैठा था 8 दिन, यहां है 11 सही एक बटा दिन, मतलब 11 दिन तो पूरे पूरे लगे, वहीं 12वां दिन पूरा लगने की बजाय उसका सिर्फ एक तिहाई पार्ट लगा। ठीक है, तो बताओ बी अकेला 4 गुना काम कितने समय में कर देगा, वहां 7 गुना था। सही है भाई, सेम क्वेश्चन शक्ल बदलकर मिला आपको, ये 19 में आया था वो 23 में। देखो सेम कंसेप्ट के करेंगे, शुरुआत किसने करी, बी ने, तो यहां से लिखना शुरू करते हैं, B A B A B, 5 दिन हो गए दोस्त, छठे दिन फिर ए आया, 6 दिन हो गए, सातवें दिन बी आया, आठवें दिन ए आया, नौवें दिन बी। इसको थोड़ा नीचे लिखते हैं, बात को समझो। 6 दिन ये दिख रहे हैं, सातवें दिन बी आया, आठवें दिन ए आया, नौवें दिन बी आया, दसवें दिन ए आया, दसवें दिन ए आया। सही जा रहे हैं हम, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 दिन हो गए। फिर 11वें दिन पूरा लगा, बी ने लगाया, फिर जो बचा वो पूरा दिन नहीं लगा, बारी किसकी आई, 1/3 काम किया किसने, बारी तो एक ही, ही आएगी, 11 से ही 1/3 है। अब बात को समझो, इसको भरते हैं। ए एक एक काम करता है, तो दोस्त ए ने यहां एक काम करा, यहां एक काम करा, यहां दूसरे दिन, चौथे दिन, छठे दिन, आठवें दिन, दसवें दिन, लेकिन यहां पर 1/3 दिन लगा है, तो वो पूरे दिन में एक काम करता है, 1/3 दिन में 1/3 काम करेगा, यही तो बात है। बचा क्या, बी की एफिशिएंसी निकालनी है, बी पर डे कितना काम कर रहा है ये हमें नहीं पता, ये कहीं से पता चल जाए तो हमारा क्वेश्चन हो जाएगा सॉल्व। अब बात समझिए, यहां पर अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि बी का, बी का काम वर्क फॉर कितने दिन, 1 2 3 4 5 6, 6 डेज का काम, उसके पास कितना बचा है, टोटल कार्य था 48 माइनस ए ने कितना काम कर दिया, 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1, 5 दिन, 1 2 3 4 5, 5 दिन पूरा पूरा एक काम करा, 1 2 3 4 5, और जो छठा दिन उसका आया उसमें उसने सिर्फ एक तिहाई काम करा।
सही है भाई। तो यहां से आ गया 48 माइनस पांच माइनस एक बटा तीन, ये आ गया मेरे पास 43 माइनस वन बाय थ्री। इसको जरा सॉल्व करें तो ये हो जाएगा मेरे दोस्त 9, ये हो जाएगा 12, एक सौ उनतीस माइनस एक बटा तीन, ये हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस बटा तीन काम करा छह दिन में। तो बी की अगर मैं कार्य क्षमता एफिशिएंसी देखूं एक दिन का काम, तो दोस्त एक सौ अट्ठाईस बटा तीन काम करा छह दिन में, तो एक दिन में बटा छह करूंगा, दो से काटा तीन, दो से काटा चौसठ, तो बी की कार्य क्षमता आ गई चौसठ बटे नौ। तो दोस्त बी ने कितना कितना काम करा, sixty four by nine, sixty four by nine, sixty four by nine, ये इतना काम करा इसने, sixty four by nine, sixty four by nine और सिक्सटी फोर बाय नाइन। यही कंसेप्ट बोलना चाह रहा है। अब कहता है बताइए बी अकेला इसी काम का चार गुना काम कितने दिनों में कर लेगा। तो दोस्त सेम टाइप का क्वेश्चन, पिछले में सात था, इसमें चार। तो बताइए बी को करना है, बी के दिन निकालने हैं। बी को कुल कार्य कितना है अड़तालीस, अड़तालीस का कितना काम, चार गुना, चार गुना काम अड़तालीस का। और बी की कार्य क्षमता कितनी है, कहां गई ये रही, बी की कार्य क्षमता चौसठ बटे नौ, तो चौसठ बटे नौ, इसको बस सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा चार गुणा अड़तालीस गुणा में नौ और नीचे है चौसठ। तो सोलह से काटा चार पर, सोलह से काटा तीन पर, चार से इसे काटा चार पर, नौ तिया सत्ताईस दिन। कितने दिन लगेंगे, सत्ताईस दिन लगेंगे अगर उसी काम का चार गुना काम भी करेगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन 2019 में आया, 2023 में आया, इस बार 2024 में किसी ना किसी पेपर में किसी ना किसी सेट में जरूर देखने को मिलेगा। चाहे आप सीपीओ दे रहे हैं, चाहे आप सीएचएसएल दे रहे हैं, चाहे आप एमटीएस दे रहे हैं, चाहे आप सीजीएल दे रहे हैं। क्लियर दोस्त? चलिए तीन क्वेश्चन चलते हैं चौथे क्वेश्चन पर। भाई एमटीएस, एमटीएस को हल्के में मत लेना, पहले भी समझाया है। एमटीएस अपने सेट में एक दो क्वेश्चन ट्रिकी डालता है, जरा इस बात को समझे। बहुत मतलब बेस्ट क्वेश्चन अल्टरनेट का आज तक एसएससी द्वारा पूछा गया। कहता है चार जने हैं पी क्यू आर एस। जरा पहले तो क्वेश्चन की लैंग्वेज समझिए। पी क्यू आर एस चार जने हैं जो किसी काम को करने में लगे हैं।
With the condition that P Q R S work respectively on. P काम करता है मेरे भाई मंडे और थर्सडे, क्यू काम करता है ट्यूसडे एंड फ्राइडे, आर काम करता है Wednesday and Saturday and S काम करता है सिर्फ संडे। पहले तो इतनी बात दिमाग में बिठाओ, चार जने हैं, चार जनों ने एक काम अपनी जिम्मेवारी पर लिया कि हम इस काम को करेंगे, लेकिन अपनी शर्तों पर। क्या शर्तें थी? पी बोलता है मैं सिर्फ काम करूंगा मंडे, सोमवार और वीरवार। वहीं क्यू बोलता है मैं सिर्फ काम करूंगा ट्यूसडे एंड फ्राइडे, मंगलवार और शुक्रवार। आर बोलता है मैं काम करूंगा वेडनेसडे और सैटरडे, ठीक है, बुधवार और सैटरडे, ठीक है, शनिवार। वहीं एस बोलता है मैं सिर्फ काम करूंगा संडे, रविवार को। आगे बात समझिए, कह रहे the task was beginning on the Monday, जो ये काम दिया गया इन लोगों को वो मंडे से स्टार्ट हुआ, ठीक है, सोमवार से स्टार्ट हुआ, and got completed on fifteenth day, और ये पंद्रहवें दिन पर काम खत्म कर दिया है इन चारों ने, which was also a Monday, वो भी क्या था, एक सोमवार था। क्लियर हो रही है बात? अगर इन्होंने एक तारीख को काम शुरू करा, वो सोमवार था, तो इन्होंने पंद्रह दिन बाद पंद्रहवीं तारीख को काम खत्म करा, उस दिन भी क्या था, मंडे था। आगे बता दिया एफिशिएंसी पी क्यू आर एस की, चारों की कार्य क्षमता बता दी, एक अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार है। पी एक काम करता है एक दिन में, क्यू दो काम करता है, आर तीन काम करता है, एस चार काम करता है। आगे समझिए कितने दिन लगेंगे अगर आर इसी काम को अकेले करे किसी ब्रेक के बिना। तो भाई क्वेश्चन समझ में आया? तो जरा क्वेश्चन को बनाते हैं। इधर देखिए, सबसे पहली बात मुझे पी क्यू आर एस इनकी एफिशिएंसी का रेशो दे रखा है एक रेशो दो रेशो तीन रेशो चार। एक बात तो अपने दिमाग में ये बिठा लीजिए। दूसरी बात जरा दोस्त, यहां पर मैं दिन बनाता हूं, एक से पंद्रह तारीख तक जाना है, तो बात समझिए ये एक तारीख, एक तारीख मंडे है, एक तारीख मंडे है, इतनी बात समझ आ रही है? एक तारीख मंडे, दो तारीख, तीन तारीख, चार, पांच, ऐसे जाएं। भाई डाटा बना रहा हूं, डाटा को पहले तो समझिए, क्या डाटा आप लोगों को समझ में आ रहा है? चलिए, छह तारीख, सात तारीख। अब बात को समझना, एक को मंडे है तो दोस्त आठ को भी मंडे होगा, आठ को मंडे है तो पंद्रह को भी मंडे होगा। और किसके जिम्मे है ये काम? पी के जिम्मे है, क्योंकि पी मंडे और थर्सडे काम करता है। दोस्त दो तारीख को ट्यूसडे है, दो तारीख को ट्यूसडे है, दो और सात नौ को भी ट्यूसडे होगा। ये किसके हिस्से में है काम? क्यू के हिस्से में है। सही है भाई, यहां पर पी ने काम करा, यहां पर क्यू ने काम करा। बात समझते रहना। तीन तारीख को ये ट्यूसडे हो गया, वेडनेसडे आया, किसके जिम्मे आई बात? वेडनेसडे पर कौन है मेरे भाई? वेडनेसडे पर तीसरा बंदा आर है। तीन को वेडनेसडे, सात तीन दस को वेडनेसडे। चलिए आगे चले, चार तारीख को थर्सडे, चार और सात ग्यारह को थर्सडे। पांच तारीख को दोस्त फ्राइडे, पांच और सात बारह को फ्राइडे। छह तारीख को सैटरडे, छह और सात तेरह को भी सैटरडे। सात तारीख को संडे, सात और सात चौदह तारीख को भी संडे। अब बात को समझिए, पी किस किस दिन काम कर रहा था? मंडे और थर्सडे। मंडे और थर्सडे पी के जिम्मे काम आया। आगे बात समझिए, क्यू काम कर रहा था ट्यूसडे और फ्राइडे, ट्यूसडे और फ्राइडे क्यू के जिम्मे काम आया। वहीं दोस्त आर काम कर रहा था मेरा वेडनेसडे और सैटरडे। कौन कर रहा था? आर। तो आर के वेडनेसडे और सैटरडे। और वहीं बात करूं तो संडे को सिर्फ काम कौन कर रहा है? एस कर रहा है। दोस्त ये एक टेबल सी बन गई, क्योंकि ये टेबल बनानी जरूरी है, अगर टेबल नहीं बनाओगे क्वेश्चन नहीं बना पाओगे। अब जरा बात को समझो, पी एक दिन में एक काम करता है, पी ने यहां पर तीन दिन काम करा, तो पी ने यहां पर, जरा मैं टेबल को बंद करूं तो आप लोगों को समझ में आएगा, यहां पी ने तीन काम करा, तीन काम करा, एक तारीख को, आठ तारीख को, पंद्रह तारीख को तीन काम, क्योंकि पी की कार्य क्षमता एक है। क्यू की बारी आई, क्यू ने दो दिन काम करा, क्यू की एफिशिएंसी दो है, इस दिन दो काम, इस दिन दो काम, तो क्यू ने यहां पर दो और दो चार काम करा। आगे चलिए, बारी आई आर की, आर ने दो दिन काम करा, आर की एफिशिएंसी तीन है, तीन प्लस तीन, आर ने यहां पर छह काम करा। ये लिख रहे हैं हम कितना काम करा। यहां पर आऊं, पी वापिस आ गया, पी ने एक काम करता है तो दो दिन काम करा, यहां तो पी ने दो काम करा।
क्यू की बारी आई, क्यू दो काम करता है, दो दिन है तो क्यू ने चार काम करा। आर की बारी आई, आर दो दिन काम करा, एक दिन में तीन काम करता है तो आर ने यहां पर छह काम करा। वहीं आगे चलें तो अगर एस को देखें तो एस चार काम करता है एक दिन में, दो दिन काम करा तो एस ने यहां आठ काम करा। तो दोस्त इसको जब मैं जोड़ूंगा तो मुझे टोटल वर्क मिलेगा, वो भी तो जरूरी है मुझे निकालना। तो अब बताइए तीन और चार सात और छह तेरह और दो पंद्रह और चार उन्नीस और पांच पच्चीस, पच्चीस और आठ, अब पच्चीस और मेरे पास आठ आ गया तैंतीस। तो दोस्त टोटल, टोटल वर्क हो गया मेरे पास थर्टी थ्री, थर्टी थ्री हो गया। पूछा गया है आर अकेले इसी काम को करे तो कितने दिन लगेंगे, तो दोस्त आर के दिन निकालने हैं, क्वेश्चन हो गया खत्म। काम करना है तैंतीस, आर की कार्य क्षमता है तीन, आर की एफिशिएंसी यहां क्या रखेंगे, आर की एफिशिएंसी तीन, तीन से काटा तो ग्यारह दिन। अगर आर अकेला इसी काम को करेगा तो उसे ग्यारह दिन लगेंगे। डन हो रही है बात। आने वाले एग्जाम में आपके पास यही ग्यारह की जगह आ, मतलब आर की जगह वो क्या चेंज कर सकता है, वो पूछ सकता है बताइए क्यों अगर इसी काम को करेगा अकेले तो कितने दिन, तो दोस्त तैंतीस बटे दो आ जाएगा मेरे पास साढ़े सोलह दिन। बात समझ आ रही है? ऐसे मेरी चीजें चेंज हो सकती हैं। ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन, अगर समझ में नहीं आया तो दोबारा से बैक कर कर इस क्वेश्चन को समझिए। मैं प्रॉपर तरीके से बिल्कुल बेसिक से आप लोगों को समझा रहा हूं। ये हमने निकाले हैं दोस्त वर्क, ये क्या है, वर्क है। एफिशिएंसी मत समझना, एफिशिएंसी तो क्वेश्चन ने दी हुई है। ये क्या है सारे work done by all of them, ये क्या है work done by all of them, इन चारों द्वारा करे गए काम। इसने तीन दिन काम करा, कार्य क्षमता एक है तो तीन काम कर दिया। इसने दो दिन काम करा, दो की कार्य क्षमता है तो चार काम कर दिया। इसने दो दिन काम करा, कार्य क्षमता तीन है तो तीन दूनी छह, इसकी क्या हो गया, काम कर दिया। पी की फिर आ गया, फिर क्यू का आ गया। ऐसी एस पर जाए तो एस की कार्य क्षमता चार है, एस ने काम दो दिन करा है, चार दूनी आठ काम कर दिया। डन है, बात समझ आ रही है आप लोगों को। ये हमारा चौथा क्वेश्चन एमटीएस 2021 में पूछा गया। चलिए चलें आज के लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव पर। ये भी बहुत शानदार क्वेश्चन है, जरा क्वेश्चन को समझना है आपको। पूछा गया एसएससी सीजीएल प्री 18 जुलाई 2023 ढाई बजे की शिफ्ट में अल्टरनेट के ऊपर। कहता है ए और बी इक्वली एफिशिएंट है, दोनों की एफिशिएंसी सेम है। Each could individually complete a piece of work in 30 days. कहना चाहता है ए और बी दोनों अलग अलग काम करें तो इसे भी तीस दिन लगते हैं, इसे भी तीस दिन लगते हैं। तो दोस्त टोटल वर्क हो गया मेरे पास तीस, तो इसकी एफिशिएंसी भी एक है, इसकी एफिशिएंसी भी एक है। ये हमने पहली लाइन से इसका निचोड़ निकाला। आगे बात समझिए, if none of none took any holiday, इनमें से कोई भी छुट्टी नहीं लेता। ए और बी ने साथ में काम करना शुरू करा on this piece of work, इस काम पर, बट ए ने, ए का ऑफ क्या है, ए हर चौथे दिन के काम के बाद छुट्टी लेता है। जरा बात को समझना है, क्वेश्चन की लैंग्वेज को पकड़ो। But A took a day off after every four days of work. ठीक है भाई, ए और बी ने इस काम को एक साथ काम करना शुरू किया, लेकिन ए ने, ए ने हर, लेकिन हर चार दिन के काम के बाद एक दिन की छुट्टी ली। बात आ रही है समझ? तो मतलब ए पांचवें दिन नहीं आएगा, चार दिन के बाद, चार दिन तक इन इन्होंने शुरू करा, पहले दिन ए प्लस बी दोनों ने मिलकर काम करा, दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन, लेकिन चौथे दिन के काम के बाद पांचवें दिन ए छुट्टी पर चला गया। ठीक है, ए के बारे में बात करूं तो ए लीव पर कब गया है, पांचवें दिन। वहीं बी की बात करें तो B took a day off after every five day of work, और बी हर पांच दिन काम करने के बाद एक छुट्टी लेता है, वही यहां लिखा है, जबकि बी ने हर पांच दिन के काम के बाद एक दिन की छुट्टी ली, मतलब बी हर छठे दिन काम छोड़कर मतलब ऑफ लेकर चला जाता है। तो बताइए अगर दोनों ने काम को एक अगस्त दो हज़ार बाईस को स्टार्ट किया है तो कौन सी डेट को ये लोग काम को खत्म करेंगे? उन्नीस अगस्त, सत्रह अगस्त, सोलह अगस्त, अट्ठारह अगस्त। शानदार है क्वेश्चन भाई, चलो कोई बात नहीं, इसको उड़ाना सीखो। दो, दोस्त फर्स्ट डे, जरा बात समझना, first day, second day, third day, fourth day, fifth day, sixth day. जरा बात को समझो, छह दिन की साइकिल चल रही है। क्या हो रहा है, पहले दिन ए प्लस बी दोनों ने काम करा, दूसरे दिन दोनों ने काम करा, तीसरे दिन दोनों ने काम करा, चौथे दिन दोनों ने काम करा। लेकिन अब छुट्टियां कहां से स्टार्ट हुई, यहां से। ए हर एक पांच चार दिन के काम के बाद छुट्टी लेता है, तो पांचवें दिन सिर्फ काम पर कौन आया, बी आया।
बी हर एक पांच दिन के काम के बाद छुट्टी लेता है, तो छठे दिन कौन आया? सिर्फ ए आया। फिर सातवें दिन से वही कहानी शुरू हो जाएगी, सातवें दिन ए प्लस बी, आठवें दिन ए प्लस बी, नौवें दिन ए प्लस बी, दसवें दिन ए प्लस बी, ग्यारहवें दिन फिर सिर्फ बी आएगा, फिर बारहवें दिन सिर्फ ए आएगा। तो दोस्त ये साइकिल बन रही है मेरे पास छह दिनों की साइकिल। बताओ पहले दिन काम कितना हुआ? ए की एफिशिएंसी एक है, बी की एक है, दो काम हुआ। दूसरे दिन दो काम हुआ, तीसरे दिन दो काम हुआ, चौथे दिन दो काम हुआ, पांचवें दिन सिर्फ एक काम हुआ, छठे दिन सिर्फ एक काम हुआ। इसको अगर मैं जोड़ू दो दो चार छह आठ नौ दस, तो एक साइकिल में दस काम हो रहा है। एक साइकिल छह दिनों की। कैसे करते हैं दोस्त? टोटल कार्य कितना है? तीस बटे साइकिल के वर्क। एक साइकिल में कितने काम हो रहे हैं? क्योंकि साइकिल का मतलब रिपीटिशन शुरू हो जाएगी फिर से। तो दोस्त कितनी आ गई? तीन साइकिल ऐसी ऐसी पूरी पूरी चली, छह छह छह, ठीक है, ऐसी ऐसी पूरी पूरी कितनी चली? तीन साइकिल चली। तीन साइकिल का मतलब एक साइकिल में कितने दिन है मेरे दोस्त? एक साइकिल में दिन है सिक्स। कितने हैं? Six days. तो काम अट्ठारह दिनों में खत्म हुआ, अट्ठारह दिन लगे काम को खत्म करने में। अब बात को समझो, काम शुरू हुआ था एक अगस्त दो हज़ार बाईस को, इसमें अट्ठारह दिन जोड़ूंगा। भाई गलती यहां तक बहुत बच्चों ने कर लिया था क्वेश्चन, उसके बाद फिर गलती करी। लास्ट लाइन सुनो, अगर दोनों ने काम को एक अगस्त दो हज़ार बाईस को स्टार्ट किया है तो कौन सी डेट को ये लोग काम खत्म करेंगे? भाई दोस्तों बहुत से बच्चों ने उन्नीस अगस्त डाला था आंसर, ये गलत है। बात को समझो, एक अगस्त भी तो गिना जाएगा, एक अगस्त को भी काम करा और आखिरी काम अट्ठारह अगस्त को करा। इसने यही पूछा है कौन से दिन काम खत्म हो जाएगा। तो दोस्त जब जोड़ूंगा तो अट्ठारह अगस्त दो हज़ार बाईस को काम खत्म हुआ, जो कि बैठा है मेरे ऑप्शन नंबर डी में। ठीक है, कंफ्यूजन क्या हो जाती है सर, एक तारीख को चालू करा, अट्ठारह दिन जोड़ दो, अट्ठारह प्लस एक उन्नीस होता है, तो सर उन्नीस तारीख को खत्म हो गया होगा काम। नहीं मेरे भाई, एक तारीख को भी तो काम करा, तो एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख, चार तारीख ऐसे गिनोगे तो अट्ठारह दिन अट्ठारह अगस्त को होंगे। उसने क्वेश्चन यही पूछा है कौन सी डेट को काम खत्म हुआ है, तो आंसर हो गया मेरे दोस्त अट्ठारह अगस्त। बहुत ही शानदार क्वेश्चन सीजीएल प्री दो हज़ार तेईस। दोस्त आपके आने वाले पेपर सीपीओ, सीएचएसएल, एमटीएस में दोबारा ये क्वेश्चन दिख सकता है, इसको देखे बिना मत जाइएगा, ये रिक्वेस्ट है। क्लियर? अल्टरनेट के एसएससी द्वारा पूछे गए टॉप पांच क्वेश्चन मैंने आप लोगों को करा दिए हैं।
और भी कोई आपको अच्छा क्वेश्चन मिले एसएससी का पूछा हुआ अल्टरनेट का, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर मुझसे पूछ सकते हैं, मेरे साथ जुड़ सकते हैं। बाकी मैंने अल्टरनेट की पूरी क्लासेस आप लोगों को, आप प्लेलिस्ट में जाएंगे वहां पर आपको क्लासेस मिलेंगी, लाइव क्लासेस मैथ की, जिसमें मैंने प्रॉपर तरीके से time and work का पूरा एक दिन लगाकर आपको Alternate Days के ऊपर क्वेश्चंस सिखाए हैं, कैसे कैसे पूछे गए हैं पेपर्स में। आप जाकर वहां से इसका बेसिक, अगर आप लोगों को इसका बेसिक भी क्लियर नहीं है कि कैसे करते हैं, तो दोस्त वहां जाकर आप पहले इसका बेसिक सीखिए, उसके बाद इस वीडियो को जरूर जरूर और जरूर देख के जाइएगा। क्लियर दोस्त? तो आज यहीं तक ही क्लास को रखेंगे। पांच क्वेश्चन, बेस्ट पांच क्वेश्चन आपके लिए मैं लेकर आया। ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में और भी शानदार कंसेप्ट और भी बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस ढूंढ के आप लोगों को सिखाऊंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में same platform RICE Smart Hindi पर। और वीडियो को जितना ज्यादा से ज्यादा शेयर कर सकते हो उतना ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं, थैंक यू सो मच।